हैदर निस्वां चैनल में आपका इस्तकबाल है। आज की वीडियो का टॉपिक है KHUD KI VALUE BADHAYEN। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि जब कभी मेरा कोई नया वीडियो आए तो आपको इसकी इत्तला मिलती रहे। चलिए वीवर्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि KHUD KI VALUE कैसे बढ़ाएँ। मैंने आज की वीडियो ख़ासकर औरतों के लिए बनाई है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि मर्द नहीं देख सकते, मर्द हजरात भी इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। बाज़ ख़वातीन अक्सर परेशान और दुखी रहती हैं कि घर वाले इनकी कदर नहीं करते। मेरे पास काउंसलिंग के लिए आने वाली कुछ औरतें इसलिए परेशान और दुखी रहती हैं कि उनकी कदर नहीं की जाती उनके घर वालों की जानिब से। वो कहती हैं कि दि, वो दिन रात ससुराल वालों की खिदमत करती हैं, शौहर की ज़रूरतों का ख़याल रखती हैं और बच्चों की देखभाल करती हैं। घर की सफाई से लेकर पकवान और दीगर सारे काम करने के बावजूद उनकी मेहनत के सिले में उनके उनसे एक लफ्ज़ भी तारीफ़ का नहीं कहा जाता, बल्कि उल्टा उनके काम में कुछ ना कुछ ख़राबी निकाल कर उनको नाकारा, बदसलीक़ा और बेकार साबित करने की घर वालों की जानिब से कोशिश की जाती है। वो कहती हैं कि घर वालों के इस तरह के रवैये से हमें बेहद तकलीफ़ होती है, हम बहुत दुखी हो जाते हैं। हम अच्छे से अच्छा काम परफॉर्म करना चाहते हैं, लेकिन कुछ ना कुछ ख़राबी ढूंढने वाले ढूंढ ही लेते हैं। ऐसी सूरत में हम क्या करें? मेरी राय तो ये है कि किसी ने आपकी तारीफ़ नहीं की, आपके काम में ख़राबियाँ निकाली, तो क्या आपने मान लिया कि हाँ वाकई आप सलीक़ामंद नहीं हैं? क्या आपने मान लिया कि वाकई आप बेकार हैं, नाकारा हैं? अगर आपने मान लिया है तो मेरा सवाल ये है कि आपने ये कैसे मान लिया कि आप बेकार हैं, नाकारा हैं? आप ये सोच सोच कर क्यों दुखी होती है, क्यों परेशान होती है? आप कैसे मान सकती हैं कि लोग जो कह रहे हैं वो सच है? हम औरतों की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये होती है कि वो छोटी छोटी बातों को दिल से लगा लेती है और अपनी किस्मत को कसूरवार ठहराती है और सोच सोच कर दुखी रहने लगती है और अपने ही बारे में नेगेटिव सोचने लग जाती हैं। जैसा कि बाज़ औरतें सोचती हैं कि मैं काली हूँ, मैं मोटी हूँ, मैं ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं हूँ, मुझे ठीक से काम नहीं आता, इसीलिए लोग मेरी कदर नहीं करते। अब ये बात आपके दिमाग में बैठ गई। अब लग गए आप अल्लाह से शिकवा करने, रोने धोने और दुखी होने। बहनों, आपको जो कहा गया वो आपने मान लिया। आपने मान लिया कि आपकी कोई कदर नहीं है।
लेकिन बहनों, थोड़ा शऊर का इस्तेमाल कीजिए, थोड़ा जहन पर जोर डालिए। ये कैसी सोच है बहनों? क्या आपने अपने आप से सवाल किया कि मैं सही सोच रही हूँ? गौर कीजिए, अगर आप अपनी वैल्यू नहीं करेंगे, अपने बारे में नेगेटिव सोचते रहेंगे, तो कोई दूसरा आपकी वैल्यू क्यों करेगा? आप कैसे सोच लेती हैं कि आप अपने बारे में नेगेटिव राय रखें और दूसरों से उम्मीद करें कि वो आपकी वैल्यू करें? ये कैसे मुमकिन है? है ना? बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है बहनों। लिहाजा आपको अपनी वैल्यू बढ़ाने के लिए ख़ुद की इज़्ज़त करनी होगी, KHUD KI VALUE बढ़ानी होगी। पहले अपनी रिस्पेक्ट खुद कीजिए, अपने आप से प्यार कीजिए, अपनी ज़रूरतों का ख्याल रखिए, अपना लिबास और सेहत का ख्याल रखिए, अपने आप को अच्छी तरह प्रेजेंट कीजिए, कॉन्फिडेंट रहिए। अगर आप डरते डरते काम करोगे तो काम ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। अगर आप आराम से काम करें, अपनी सारी तवानाई और दिलचस्पी लगा कर काम कीजिए और मुतमईन हो जाइए कि आपने दिल लगा कर काम किया है। अगर इसके बावजूद कोई तारीफ़ ना करे तो ये इनका अपना प्रॉब्लम है। आपने अपने हिस्से की मेहनत ईमानदारी से की है। आप अपने छोटे बड़े हर काम का मज़ा लीजिए और ख़ुश हो जाइए। अपनी खुशी के लिए दूसरों पर डिपेंड मत हो जाइए। आपकी खुशी अपने अंदर तलाश कीजिए। आपकी खुशी आपके अंदर ही मौजूद है। ये ख़जाना आपके अंदर छुपा हुआ है। आपकी खुशी किसी और के पास नहीं है। अगर बंदा ये बात समझ जाए तो ज़िंदगी का मज़ा आ जाए। ये बेसिक सी चीज़ें हैं जिसे समझ जाएं तो ज़िंदगी कमाल की हो जाएगी। अगर आप चाहती हैं कि दूसरे आपकी रिस्पेक्ट करें तो पहले आपको अपनी रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। अगर लोग आपकी कदर करें तो आपको अपनी कदर पहले करनी पड़ेगी। लोग आपकी कितनी कदर करते हैं ये अहम नहीं है, अहम तो ये है कि आप अपने आप को कितना वैल्यू देती हैं। आप खुश रहिए और घर वालों के साथ खुशगवार ताल्लुकात बनाए रखिए। लोग कहते हैं कि घर वाले खुश तो हम भी खुश। जी बीबी, अगर आप खुश नहीं रहेंगे तो घर वालों को कैसा खुश रख पाएंगे? मशहूर उर्दू के शायर अल्लामा इकबाल ने औरतों के लिए क्या खूब कहा है कि वजूद ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग। इसका मतलब यह है कि कायनात की सारी खूबसूरती औरत की वजह से है। फिर यह कैसे मुमकिन है कि आपकी वैल्यू नहीं है? मान लो अगर एक दिन आपकी तबीयत ख़राब हो जाए तो घर का सारा निज़ाम बिगड़ जाएगा, घर की हालत देखने लायक हो जाएगी। इससे ये पता चलता है कि घर और सारे कायनात की रौनक सिर्फ आपके दम से है।
आपकी वैल्यू है, आपके बगैर दुनिया फीकी और बेरंग है। आपको अपनी वैल्यू ख़ुद करना है। कोई कुछ कह रहा है, इससे आपकी वैल्यू कम नहीं होती। आप अपनी वैल्यू को बढ़ाने के लिए खुदा की दी हुई सलाहियतों और ताकत को पहचानें। आपकी सबसे बड़ी ताकत तो यह है कि आपसे नस्ल को, आप नस्ल को आगे बढ़ाती हैं, एक नए इंसान को जन्म देती हैं। ये काफ़ी है आपके कीमती होने का सबूत। और भी बहुत सारी खूबियाँ हैं जो अल्लाह ताला ने आपके अंदर रखी हैं। वो औरतें जो घरों में रहती हैं, अपनी स्ट्रेंथ को खोज निकालें। हर इंसान में अल्लाह ने कुछ ना कुछ सलाहियतें दी होती है। अपनी क्रिएटिविटी बढ़ाइए, अपने स्किल्स को अपग्रेड कीजिए, अपनी छोटी छोटी कामयाबियों पर ख़ुद को शाबाशी दीजिए।
पहले आप KHUD KI VALUE कीजिए, बाद में तो लोग खुद ब खुद आपकी वैल्यू करेंगे। इसके लिए मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाती हूँ जो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस स्टोरी में एक लड़की अपनी दादी से कहती है कि दादी माँ, दादी माँ, हम लोग इस दुनिया में क्यों आए हैं, आखिर क्या वजह है हम इस दुनिया में आए, हमारी ज़िंदगी का क्या मकसद है। तो दादी मुस्कुराती है और लड़की से कहती है कि ज़िंदगी के मकसद को जानने के लिए मैं तुम्हें एक छोटा सा काम बताती हूँ। फिर दादी ने एक अंगूठी जिस पर कीमती नगीना लगा हुआ था उस लड़की को देती है और कहती है कि बेटा, किसी ज्वेलरी शॉप पर जाकर इसकी कीमत पता करो। हाँ, और हिदायत करती है कि अलबत्ता इसे बेचना नहीं, सिर्फ कीमत मालूम करना है। तो लड़की करीब के एक ज्वेलरी शॉप के पास जाती है, दुकानदार को अंगूठी दिखाती है और उसकी कीमत पूछती है। दुकानदार लड़की को इस अंगूठी की एक हज़ार रुपये कीमत देने तैयार हो जाता है। लड़की वापस दादी के पास आती है और दादी को बताती है कि दुकानदार ने इस अंगूठी की कीमत एक हज़ार लगाई है। तो दादी ने कहा, अच्छा, मैं तुम्हें एक बड़े दुकानदार का एड्रेस बताती हूँ, तुम वहाँ जाकर इस अंगूठी की कीमत मालूम करो, हाँ, लेकिन उसे बेचना नहीं। लड़की दूसरे दुकानदार के पास जाती है और अंगूठी दुकानदार को दिखाती है। दुकानदार कहता है, अंगूठी तो बहुत खूबसूरत है, मैं तुमको इसके दस हज़ार रुपये दे सकता हूँ। लड़की खुश खुश दादी के पास आती है और कहती है कि इस दुकानदार ने अंगूठी की कीमत पहले वाले दुकानदार से दस गुना लगाई है। उसके बाद दादी लड़की से कहती है कि ये अंगूठी तुम अपने पास रखो और इसको तीन महीने तक पहने रहो और रोज़ाना इसको धोकर चमकाते रहना।
और तीन महीने के बाद आकर मुझसे मिलना। लड़की वो अंगूठी लेकर चली जाती है। तीन महीने तक लड़की इस अंगूठी की अच्छी तरह सफाई करती है, देखभाल करती है और अंगूठी पहले से ज़्यादा चमकदार हो जाती है। तीन महीने के बाद लड़की रिंग लेकर दादी के पास आती है। दादी अब लड़की को मशवरा देती है कि तुम फला दुकानदार के पास जाओ और उसकी कीमत मालूम करो, हाँ, लेकिन उसको बेचना नहीं है। लड़की दादी के कहने पर एक बार फिर ज्वेलरी शॉप जाती है और दुकानदार को अंगूठी बताती है और कीमत पूछती है। दुकानदार अंगूठी और उसमें लगे हुए नगीने की तारीफ़ करता है और अंगूठी की कीमत डेढ़ लाख देने तैयार हो जाता है। लड़की हैरान हो जाती है और दादी को खुशी खुशी आकर बताती है कि दुकानदार ने इस अंगूठी के डेढ़ लाख देने का ऑफ़र किया है। तब दादी लड़की को समझाती है कि ज़िंदगी का मकसद क्या है। दादी कहती है कि बेटा, हमारी ज़िंदगी भी ऐसी ही है। जब हम अपने आप को पॉलिश करेंगे, अपनी स्ट्रेंथ को पहचान कर, अपनी सलाहियतों को खोज कर इन सलाहियतों को अपग्रेड करते हैं तो अपनी वैल्यू खुद ब खुद बढ़ जाती है, जैसा कि इस रिंग की वैल्यू बढ़ी है। हमारे दुनिया में आने का मकसद ही यही है कि हम अपनी वैल्यू पहचानें।
तो बहनों, आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। Best of luck, thank you.
तो देखा बहनों, हमें अपनी वैल्यू बढ़ाने के लिए अपने आप को पॉलिश करना पड़ेगा, अपनी कदर ख़ुद बढ़ानी पड़ेगी, KHUD KI VALUE बढ़ानी पड़ेगी, तब कहीं जाकर हम ज़िंदगी के राह में कामयाब होंगे।